नमस्कार दोस्तों इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे गौंधिया महराष्ट से हावडा कॉलकता तक चलने वाली सबी ट्रेंज की जानकरी के बारे में तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और बेल आइकन जरूर तबाएं ताकि आपको लेडियो की नोरिफिकेशन मिलती रहे तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे गौंधिया महराष्ट से हावडा कॉलकता तक चलने वाली सबी ट्रेंज की जानकरी के बारे में जानेंगे गौंधिया महराष्ट से कौलकता तक कौन-कौन से ट्रेंज चलती है और उन सबी ट्रेंज के नाम और नमबर के बारे में जानेंगे करेंगे और average speed क्या है यह सभी चीजों के बारें बात करेंगे इस रूट पर तक्रीवन 15 ट्रेने चलती है जिन में से mail express ट्रेन भी है सुपर फार्स ट्रेन भी है और हम सब पर ट्रेन भी है सभी ट्रेनों के बारें बात करेंगे जो कि गौंदिया को हावडा या कौकता से connect करती है गौंदिया को हावडा से या कौकता से connect करने वाली जो सब से पहली train इस पर है वो है मुंबई LTT का माख्या करम भूमी एक्सप्रेस ट्रेन जो की हर बुद्वार को गौंधिया जंक्शन महराष्ट से रात के तीन बच के ग्यारा मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और 16 गंटे दो मिनट बाद कॉलकता के धनकुनी जंक्शन म है उपरेट करता है सैकन्ड एसी थर्ड इसी स्लिपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं और पैंट्री कार का कोच भी शामिल है लहीं कोचिस वाली ट्रेन है इसका ट्रेन नंबर है बाइस हजार पांसो ग्यारा कि इसके बाद जो दूसरी स्टेशन आप इस रूटपर चलती ह उसका नाम है पूने 17 गाची हमसफर एक्सप्रेस ट्रेंज जिसका ट्रेंड नमबर है 20,821 गौंदिया जंक्शन से हर मंगलवार को रात को तीन बच के 11 मिनिट पे ये रवाना होती है और 15 गहंटे 24 मिनिट बाद शाम के 6 बच के 35 मिनिट पे 17 गाची में पहुंचाती है इसके तक्रीबन 10 स्टेशन से 992 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस पीडिस रूट पर 64 किलोमेटर परावर है और इसका ट्रेंड नमबर है 20,821 गौंधिया जंक्षन से हर मंगलवार को चलती है अगर कोचिस के बारें बात करें तो इसमें सिरुफ थर्ड एसी के कोच होते है थर्ड एसी के तक्रीबन इस ट्रेंड में 18 कोचिस हैं और यह हमसफर टाइप की ट्रेंड है सौथ इस्टरन ड्रेलवे जोन जो है उपरेट करता है इसके बाद गौंधिया से हावडा के बीच में चलने वाली जो नेक्स ट्रेंड है उसका नाम है मुंबई CSMT हावडा वीकली सुपर फास एक्सप्रस ट्रेंड जिसका ट्रेंड नमबर है 12869 और यह जो ट्रेंड है हर सोमवार को रात को 3.26 मिनट पे एरवाना होती है और 16 गेंटे 19 मिनट बाद हावडा जंक्शन में शाम के 7 बज़ के 45 मिनट पे 23 नमबर प्लाटफॉर्म पे पहुंच जाती है हावडा जंक्शन में टोटल 11 स्टेशन्स हैं और 1000 किलोमेटर का डिसन्स जो है कवर करती है अबरे स्पीड इस रूट पार 61 किलोमेटर पारावर है सुपर फास टाइप की ट्रेन है साउथ इस्टन रेलवे जोन जो है अपरेट करता है फरस्ट एसी सैकंड एसी थर्ड एसी थर्ड एसी एकॉनमी स्लिपर क्लास और जर्नल डिब्बे है और पेंटरी करका कोच भी शामिल है और लेच भी कोचस वाली ट्रेन है इसके बाद गौंदिया को हावडा से कनेट करने वाली जो नेक्स ट्रेन इस रूर्ट पर है उसका नाम है साइनगर शिड़ी हावडा सुपर फास्ट एक्सप्रस ट्रेन जो की हर इतवार को गौंदिया जेंक्शन से राट के 3 बच के 26 मिनट पे चलती है और 16 घंटे 4 मिनट बाद शाम के 7 बच के 30 मिनट पे हावडा जेंक्शन में पहुंच जाती है इसके तकरीबन 11 स्टेशन से हैं और 1000 किलो मेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस पेडिस रूट पर 62 किलो मेटर परावर है सूपर फास्ट टाइप की ट्रेन है साउथ इस्टन रेलवे जोन जो है उपरेट करता है सेकंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं एलेच भी कोचिस वारी ट्रेन है पेंट्री कार का कोच भी शामिल है और अगर कोचिस के बारे में बात करें तो पांच इसमें जर्नल डिब्बे हैं छे इसमें स्लिपर क्लास के कोच है एक पेंट्री कार का कोच है साथ इसमें 3rd AC का कोच है और 1 2nd AC का कोच भी शामिल है इसके बाद जो next train इस रूर पे चलती है उसका नाम है हजूर साहिब नांदेड 17 गाची सूपर फास्ट एक्स्प्रेस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 12,667 यह जो ट्रेन है गौंदिया जंक्शन से हर मंगलवार कोच रात को 3.26 मिनट पे रवाना होती है और 16 गेंटे 4 मिनट बाद 17 गाची में शाम के 7.30 मिनट पे पहुंच जाती है इसके तक्रीवन 10 स्टेशन हैं 992 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेश स्पेड इस रूड पर 62 किलोमेटर परावर है और यह सुपर फास्ट टाइप के ट्रेन है साउथ सेंटर रेलवेज जो है उपरेट करता है सेकंड एसी, थर्ड एसी, स्लिपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं आई सिफ कोच इस वाली ट्रेन है, पेंटरी कार का कोच भी शामिल है इसके बाद गॉंदिया को कॉलकता से कनेट करने वाली जो नेक्स ट्रेन इस रूड पर है उसका नाम है पोर बंदर शाली मार सुपर फास्ट एक्सप्रस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 12905 यह जो ट्रेन है गॉंदिया जंक्शन से हर मंगलवार और शुकरवार को सुबा 11 बच के 25 मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और 16 घंटे 25 मिनट बाद कॉलकता शाली मार में अगले दिन रात के 3 बच के 50 मिनट पे पहुंच जाती है और इसके तकरीवर 15 स्टेशन है 997 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस स्पीड शूरूड पर 61 किलोमेटर पारावर है सुपर फास्ट ट्राइब की ट्रेन है वेस्टन रिल्वे जोन जो है उपरेट करता है फर्स एसी, सेकर्ड एसी, थर्ड एसी, स्लिपर क्लास और जर्नल डिब्बे है और आईसेफ कोचिस वाली ट्रेन है पेंटरी कार का कोच भी शामिल है इसके बाद जो नेक्स ट्रेन जो की गौंदिया को कौलकता से कनेट करती है हो है ज्यानिश्वरी एक्स्प्रेस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 12101 ये जो ट्रेन है गौंदिया जंक्षन से हरितवार, मंगलवार, भुदवार और शनिवार को सुबा 11 बच के 25 मिनट पे 4 नंबर प्लाटफॉम से रवाना होती है और 16 गेंटे 25 मिनट बाद अगले दिन रात के 3 बच के 50 मिनट पे 3 नंबर प्लाटफॉम पे शाली मार में पहुंच जाती है इसके तक्रीबन 12 स्टेशन हैं और 997 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस पीडिस रूट पर 61 किलोमेटर पर आवार है इसके बाद जो नेक्स ट्रेइन जो की गौंदिया को कॉलकता से किनेट करती है वो है ओखा शाली मार सुपर फास एक्सप्रेस ट्रेइन जिसका ट्रेइन नंबर है 22,905 यह जो ट्रेइन है गौंदिया जंक्शन से हर सुमवार को सुबह 11 बच के 25 मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और 16 घंटे 25 मिनट बाद कॉलकता शाली मार में रात के 3 बच के 50 मिनट पे पहुंच जाती है इसके तक्रीवन 15 स्टेशन से 997 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरे स्पेड इस रूट पार 61 किलोमेटर पर आवर है सुपर फास्ट टाइब की ट्रेन है वेस्टरन रेलवे जोन जो है उपरेट करता है फर्स एसी सेकंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जर्नल डिबबे हैं और आईसी अफ कोच इस वाली ट्रेन है पैंटरी कर का कोच भी शामिल है इसके बाद गौंदिया से हावडा के बीच में चलने वाली जो नेक्स ट्रेन इस रूट पे चलती है उसका नाम है आजाद हिंद एक्सप्रेस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 121199 यह जो ट्रेन है गौंदिया जंक्शन से हर रोज सुबह 11 बच के 52 मिनट पे चार नंबर प्लैटफॉर्म से रवाना होती है और 16 घंटे 3 मिनट बाद अगले दिन रात को 3 बच के 55 मिनट पे हावडा जंक्शन में 17 नंबर प्लैटफॉर्म पे पहुंच जाती है इसके तकरीबन 16 स्टेशन से 1000 किलोमेटर का डिसेंट जो है कवर करती है एवरेस पेडिस रूट पर 62 किलोमेटर परावर है सुबर फास्ट आइप की ट्रेन है सेंटर रेलवे जोन जो है अपरेट करता है और इसमें 2nd AC, 3rd AC Slipper Class और जर्नल डिब्बे है ICF Coaches वाली ट्रेन है और पेंटरी कार का कोच भी शामिल है इसमें इसके बाद गौदिया से हावडा के बीच में चलने वाली जो नेक्स ट्रेन है वो उसका नाम है समरसता सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 12,150 समरसता सुपरफास्ट ट्रेन जो है गौदिया जंशन से हर गुरुवार और शुकरवार को दुपहर के 12.06 मिनट पे 4 नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और 19.04 मिनट बाद ये ट्रेन जो है अगले दिन सुबह 7.10 मिनट पे कॉलकता शाली मार में पहुंच जाती है इसके तकरीवन 16 स्टेशन से 1125 किलोमेटर का डिस्टन जो है कवर करती है एवरेस स्पीडिस रूट पर 60 किलोमेटर परावर है इसके बाद जो नेक्स ट्रेन इस वूट पे चलती है जो कि गॉंदिया को कॉलकता से किनट करती है वो है पोर बंदर 17 गाची कवी गुरू एक्सप्रस ट्रेन जो कि हर शनिवार को गॉंदिया जंक्शन से दुपहर के 12 बच के 6 मिनट पे 4 नंबर प्लैटफॉर्म से रवाना होती है और 18 गेंटे 50 मिनट बाद अगले दिन सुबा 6 बच के 55 मिनट पे एक नंबर प्लैटफॉर्म पे 17 गाची जंक्शन में पहुंचती है इसका ट्रेन नंबर है 12949 और इसके तकरीवन 14 स्टेशन से और 1120 किलोमेटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है एवरेस पेडिस रूट पर 60 किलोमेटर पर आवर है सुपर फास ट्राइब की ट्रेन है वेस्टरन ड्रेलवे जो है अपरेट करता है कोचिस के बारें बात करें तो ICF कोचिस वाली ट्रेन है 1.AC, 2.AC, 3.AC, स्निपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं और पेंट्री कार का कोच भी शामिल है इसके बाद जो नेक्स ट्रेन इस रूट पर चलती है जो की गौंदिया को हावडा से किनेट करती है वो है मुंबई CSMT हावडा मेल ट्रेन जो की बायर नाकपुर होकर चलती है ये जो ट्रेन है इसका ट्रेन नंबर है 12809 गौंदिया जंक्शन से रुजाना ये ट्रेन जो है दोपहर के 1.35 मिनट पे 3 नंबर प्लैटफॉर्म से रवाना होती है और 16 गेंटे 45 मिनट बाद अगले दिन सुबा 6 बचके 20 मिनट पे 17 नंबर प्लैटफॉर्म पे पहुंच जाती है इसके तकरीवन 20 स्टेशन से 1000 किलो मिटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस स्पीडिस रूट पर 60 किलो मिटर पर आवर है सुपर फास्ट आप के ट्रेन है साउथ इस्टन रेलवे जोन जो है उपरेट करता है फर्स्ट एसी सैकेंड एसी थर्ड एसी थर्ड एसी एकॉनमी सिलिपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं और लेश भी कोच इस वाली ट्रेन है पेंट्री कार का कोच भी शामिल है इसके बाद गॉंदिया से कॉलकता तक चलने वाली जो नेक्स ट्रेन इस रूट पर है वो है मुंबई LTT शालिमार एक्स्प्रेस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 18,029 ये जो ट्रेन है गॉंदिया जेंशन से रोजाना दुपहर के 3.58 मिनट पे 4 नंबर प्लैटफॉर्म से रवाना होती है और 19.57 मिनट बाद कॉलकता शालिमार में अगले दिन सुबा 11.55 मिनट पे 3 नंबर प्लैटफॉर्म पे पहुंचती है इसके तक्रीबन 37 स्टेशन हैं और 997 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस्पीड इस रूट पर 50 किलोमेटर पारावर है मेल एक्सप्रेस टाइप के ट्रेन है साउथ इस्टन रेलवे जोन जो है उपरेट करता है आईसे अफ कोचिस वारी ट्रेन है सेकंड एसी, थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जनर्नल डिब्बे हैं इस ट्रेन में इसके बाद जो अगली ट्रेन इस रूट पर चलती है नेक्स ट्रेन वह है वो है एहमदबाद हावडा सूपर फास्ट एक्सप्रस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है बारा हचार आट सो तेटिस गौंधिया जंक्शन से रोजाना ये ट्रेन जो है रात के आठ बच के सोला मिनिट पे चार नंबर प्लैटफॉर्म से रवाना होती है और सतरा गेंटे चौवन मिनिट बाद अगले दिन दोपैर के दो बच के दस मिनिट पे बीस याए किस नंबर प्लैटफॉर्म पे हावडा जंक्शन में पहुंच जाती है इसके तकरीबन 25 स्टेशन से 1002 किलोमेटर का डिसेंट जो है कवर करती है एवरे स्पीडिस रूट पर 56 किलोमेटर परावर है सुपरफास टाइप की ट्रेन है सौथ इस्टन रेलवे जोन जो है उपरेट करता है सेकंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जनल डिब्बे हैं और LHB कोच इस वाली ट्रेन है पैंट्री कार का कोच भी शामिल है इस कोच इस ट्रेन में दो जनल डिब्बे हैं पांच लिपर क्लास के कोच हैं छे आठ इसमें थर्ड एसी के कोच है तीन इसमें सेकंड एसी के कोच भी शामिल है इसके बाद गौंदिया से हावडा के बीच में चलने वाली जो आफ़ी ट्रेन इस रूट पर है वो है गितांजली एक्स्प्रस ट्रेन जिसका ट्रेन नंबर है 12859 यह जो ट्रेन है गौंदिया जंक्शन से हर रोज रात के 8 बज के 51 मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉर्म से रभाना होती है और 16 गेंटे 14 मिनट बाद अगले दिन दुपहर को एक बच के 5 मिनट पे यह 18 या 22 नंबर प्लाटफॉर्म पे हावडा जंक्शन में पहुंचती है इसके तकरीवन 13 स्टेशन से 1000 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेश स्पेडिस रूट पर 62 किलोमेटर पर आवर है सोप्रफास टाइप की ट्रेन है साथ इस्टन रेलवे जोन जो है अपरेट करता है सेकंड एसी थर्ड एसी थर्ड एसी एकॉनमी सिलिपर क्लास और जर्नल डिब्बे हैं एलच भी कोचस वाली ट्रेन है पैंटरी कार का कोच भी शामिल है तो दोस्तो इसी के साथ गौंदिया से कॉलकता हवडा तक चलने वाली सब भी ट्रेन्स की जानकारी की वीडियो जो है समापत होती है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आईए हो अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो कमेंट करके जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और बेल आइकन जरूर दमाएं ताकि आपको लेटस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिन शुबो धन्यवाद